हालो फ्रेंड्स गुड मॉनिंग राजदन शिंग अकेडमि के प्लाटफॉर्म पर आप सबका स्वागत है फ्रेंड्स और जैसा कि फ्रेंड्स आप सबको पता है इस प्लाटफॉर्म पर सभी एक्जाम्स की तयारी कंटिन्यू जारी है और आगामे एक्जामों के लिए भी क सब्सक्राइब नहीं क्या हो लाइक सेर सब्सक्राइब कर ले और टेस्ट सीरीज जरूर जोइन कर लें टेस्ट सीरीज एकदम खतर ना के आप आज का टेस्ट दोगे तो अपना खुद का सिस्मेंट कर लोगे कि क्या टेस्ट सीरीज थी ठीके फ्रेंट तो प्लीज आप सभी तो आज के जो सेशन होगा पहला कोशन आपके सामने अप्रॉक्समिली मैल यूरित्रा जो होती है उसकी लंबाई कितनी होती है तो प्लीज एक बार राइट आंसर बताएं option A, option B, option C, option D तो please इसका right answer बताइए उसका right answer होगा वो option B होगा friends ठीके next add the tip of panis, triangular structure, non-age ठीके यह triangular structure के बारे में पूछा है panis के tip of ठीके, तो क्या होता है glass panis, prequest, urethra इसपर्म ठीके, friends तो sperm भी नहीं होगा, urethra भी नहीं होगा glass panis भी नहीं होगा इसका right answer होगा, option B होगा ठीके, friends sorry tip of glass panis होगा, sorry नहीं, इसका right answer glass panis होगा, friends glass panis, triangular रोग tip of की बात होगा, ठीके, friends next, just above the glass यहां पे होगा, नहीं होगा, correction कर ले न, just above the glass skin fold is from movable double layer is known as, ठीके तो क्या होगा, urethra glass panis, sperm यह prequels ठीके, तो इसका right answer होगा जो option B होगा, friends ठीके bone warming cell also known as जो bone forming cells होती है वो कौन सी होती है, please right answer बताइए osteoclast bone destroying होता है और osteocyst यह cells formation करती है और osteoblast जो होती है वो bone forming cells होती है, जो इसका right answer होगा option B होगा, friends bone destroying cells are also known as अभी मैंने आपको बताया था bone destroying cells, ठीके यह formation करती है, यह cells का है और जो right answer होगा, वो option A होगा osteoclast, ठीके, friends please friends, channel को like, share, subscribe करना ना भूले और friends, एक GK Nursing Guruji GK Nursing Guruji channel है उसको भी like, share, subscribe जरूर करें ठीके, वहाँ पर आपको computer GK के questions देखने को मिलेंगे, ठीके और कोई अधर भी competitive exam की तेयरी कर रहा हो तो वो भी वहाँ पर कर सकता है, ठीके, friends next question आपके सामने, weight of non-pregnant uterus non-pregnant uterus की बात हुई है friends, ठीहान रखना, यह uterus की बात है, ना कि placenta की ठीके, placenta की बात नहीं है तो और pregnancy में होता है, तो 1000 gram, 900 से 1000 gram होता है 10 gram होगा नहीं, 100 gram भी नहीं होगा तो non-pregnant जो lady होते हैं, उसका जो weight होता है वो 50 से 60 gram होता है, uterus का weight ठीके, तो इसका जो right answer होगा ओप्शन D होगा, friends the size of non-pregnant uterus in adult is about length, width और thickness ठीके, उसकी तीलों के बारे में पूछा है length, width और thickness कितनी होती है non-pregnant uterus adult की ठीके, adult female है और उसका non-pregnant lady है तो उसका uterus होगा उसकी length, width, thickness कितनी होगी please right answer comment section में जरूर सो करें और question अच्छा है, सांदार है तो please right answer से भी जरूर कमें section में सो करें option A, option B, option C, option D friends जो इसकी करते हैं, die into die का double करेंगे पांच और पांच में, पांच का पांच, इसमें ठाई और जोड़ दो तो साड़े, साथ हो जाएगा, साड़े-साथ पांच, ठाई, ठाई, पांच, और धाई और जोड़ दो साड़े-साथ, तो इसका जो right answer होगा वो option D होगा friends, ठीके friends सेशन्स कैसे लगते हैं प्लीज कमिंशेक्शन में गवर जरूर बताएं कि सेशन्स आपको कैसे लगते हैं और प्लीज फ्रेंड्स फिर में दुबारे वोड़ रहा हूं कि टेस्स सिरीज जरूर जोईं करें टेस्ट सीरीज बहुत शांदार टेस्ट सीरीज है और जिसने मेरी परड़े क्लाशे ली होंगी तो मैं जो लगता है कि मैंने उसमें बहुत सारे कोशन्स आप लोगों को कराए हैं और मैं भी टेस्ट करोगे तो साइद आपको ऐसा लगेगा नहीं कि चीजें आपको नहीं मिल रही है ठीके फ्रेंड्स तो प्लीज अच्छे से टेस्ट दें इमानदारी से टेस्ट दें और उसमें कोशन्स छोड़ने का ओप्शन्स हैं आप कोशन्स को छोड़ सकते हो ठीके फ्रेंड्स नेक्स्ट एट विज टेंपरिचर टेंपरिचर सक्सेस्पुली इस्परट मेटो ओजनेसिस ठेक प्लैस ठीके जो अपना इस्परमेटो ओजनेसिस होगा वो कितने टेंपरिचर पर सक्सेस्पुली होगा उसका टेंपरिचर कितना होना चाहिए या कितने temperature पर वो survive करेगा body temperature पर या above temperature पर या below temperature पर या 3 degree से normal temperature पर तो friends दिहान रखना जब भी इस पर हमारा जो successfully temperature होगा वो below temperature होगा body से ठीके अगर body का माल लीजे 37 degree Celsius है तो उसमें कि 2-3 degree Celsius कम कर दीजिए average की बात करें तो 35 माल लीजें आप ठीके friends next the part of sperm which contain it DNA ठीके part of sperm which contain it DNA तो concept DNA क्या बोलती sperm का part होता है जो contain DNA है तो please इसका right answer बताए tail, leg body या head है तो head उसका आगे का part होता है और ये इसका उंच होती है जो क्या होती है ये tail पार्ट होता है ये प्रोमिनेटेट पार्ट है जो इसका क्या head है तो इसका जो right answer होगा वो क्या होगा तो इसका right answer option अप्शन दी होगा ये जो प्यूबर्टी इन फीमेल इस अप्रोमेक्सिबली ठीक है फीमेल की फ्यूबर्टी इस कितनी होती है प्लीज एक बार बताईए option A, option B, option C, option D प्लीज इसका right answer बताईए तो इसका right answer होगा option A होगा friends in which phase of masticle cycle ovulation अकर जो अपनी जब महिला की bleeding of mc cycle आते है उसके दोरान जो ovulation cycle होगा जहां ovulate होने का और रहता है वो कौन सी stage होगी मेसल फेज प्रोलेटरी फेज सेक्रेटरी फेज या एल्मनेटरी फेज प्लीज इसका right answer बताईए इसका right answer होगा क्या होगा बहुत important तो बहुत शांदार question है प्लीज राइट answer बताईए उसका right answer होगा option C होगा friends मेनोपोस मेंस मेनपोज का म्म बहुतिक्टरी क्या है अवगरेशन होना हम से साई के साचिकल का रोग जाना या मीटिंग ऑफ इसपर्म मीनपोज 280시DEN मतलब मज़़ 22 Ven amongst rice came Mr Black रोग जाना पर्मनेंटली मीनोपोज कहला था है एस क्या होती है 45 ठीक है अब वो होगी लेस्ट देर नहीं इसका जो राइट आंसर होगा वो उप्शन सी होगा दा हार्मोन विच इस रिस्पॉंसिबल फोर मैचुरेशन ओव दा फोलिकल्स ठीक है वो कौन सा हार्मोन है जो फोलिकल्स मैचुरेशन के लिए रिस्पॉंसिबल होता है पिलीज इसका राइट आंसर कमी शेक्शन में जरूर बताएं किसका राइट आंसर क्या होगा एलेच, एफैसेच, प्रोजेस्टरोन या थाइरोक्सिन तो प्लेज इसका राइट आंसर एक बर कमी सेक्शन में जरूरू बताएं कि इसका राइट आंसर क्या होगा और इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा FSH FSH हार्मोन दे इस्टिमिलेटिंग हार्मोन और यह मैचुरेट करता है और अग्राफियन फॉलीकल इस्टिमिलेट हार्मोन वी रिलिज वाइट एंटियोटरी प्रिटियोटरी ग्लैंड ठीके फ्रेंड्स फीर्मेशन ओप कॉर्पस लूटियम टेक प्लेस अंडर दा इन्फ्लेंशी ओफ क्योंटियंग की बात हो रही है टिके फ्रेंट, take place under the influence तो प्लीज राइट आंसर बताईए LH, estrogen, FSH, प्रोजिस्टरॉन प्रोजिस्टरॉन भी नहीं होगा, FSH नहीं होगा, अब बच्चते हैं option A और B, प्लीज इसका right answer बताईए, इसका right answer option A होगा friends function of scg harmon, scg harmon का function क्या होता है प्लीज राइट आंसर बताईए function of SCG हार्मोन सेक्रेशन करता है एफ एफ एस अच का यह इट इस्टिमूलेट दा कॉर्पस लूटियम इसका राइट आंसर बताईए कि राइट आंसर क्या होगा और इसका जो राइट आंसर होगा वो option B होगा फ्रेंड्स दा पी एच ओ वेजाएना इस विट्विन ठीके वेजाएना की पी एच कितनी होती है एसेडिक होती है यह एलकलाइनिक होती है प्लीज इसका राइट आंसर बताईए कि पी एच ओ वेजाएना option A, option B, option C, option D तो प्लीज पी एच ओ वेजाएना आल्सो नेवन एस 3.85.08 तो राइट आंसर ओप्शन ए होगा दा वेल ओप दा यूट्रस आर एकसेप्ट ठीके वाल ओप दा यूट्रस यूट्रस की सभी वाल है एक को छोड़कर प्लीज राइट आंसर बताईए एकसेप्ट है मतलब इसके सभी हैं एक को छोड़कर ने ली परिमेट्रियम यास माइओमेट्रियम यास इंडोमेट्रियम जैस और अंडोकार्डियुम नहीं होती अंडोकार्ड़ me अंडीफ८ थर्डिलीयर ओफदा हार्ट तक के मिसका जो राइट नशर होगा वह क्या होगा ओप्शन डी की across a डाइफ्राम क्या है बोन है बोडी केवेटी है बिलड वैसल से या मसल से तो डाइफ्राम क्या है डाइफ्राम हमारे कहां पर सीटुटेड होता है प्लीज इसका राइट अंसर बताइए और डाइफ्राम को जो राइट अंसर होगा वो ऑप्षन डी होगा यह मसल्स है ठीक है जो प्रेसर पॉइंट का काम करती है हम अगर क्या बोलते हैं लेडी प्रेगनेंट होती है और उसमें भी मसल्स है मसल से प्रेशर पॉइंट काम करती है, पुल आउट करने का काम करती है, ठीक है? और हम जब इन और आउट रेश्पिरेशन करते हैं, तो उसमें भी हमारी हेल्प करती है. डायफ्राम लोकटेड बिलो दा लंग्स, ठीक है, लंक से हमार फैपडों के नीचे होती है और major muscles of respiration यह किसकी muscle से सबसे ज़्यादा तो यह respiration के it is large domic shaped muscles contract rhythmical and continuously ठीके friends enzyme heparin and histamine are secret by it ठीके जो enzyme होता है heparin और histamine यह किसके द्वारा secret होता है तो please write answer बता ही mast cells, leucoside cells, fat cells या RBCs तो please इसका right answer बता हीए और इसका जो right answer होगा option यह होगा friend heparin and histamine are secret in mast cell next question pinna of ear is formed by तो please जो ear pinna होता है ठीके ear pinna is formed by ठीके तो वो किससे बना होया होता है pinna of ear is formed by किया यह bones का बना होता है ear pinna हमारे bones का बना होता है hyaline cartilage, elastic cartilage या limpoid tissue तो please इसका right answer बता है तो please इसका right answer बता है फ्रेंड जो हमारा ear pinna होता है और formed किसे bones का कोई role होता है क्या नहीं lymphloids का होता है क्या नहीं अब बचते हैं option B और C तो please इसका right answer बता है B and C hyaline cartilage तो इसका right answer होगा option B होगा friends sorry C, C hyaline cartilage ने elastic city को करती है ठीक है friends elastic city cartilage medical term में outer ear in the aurosil of pinna ठीक है आपने कहीं बार देखा होगा ear pinna से ही हम जब कभी patient को ng tube डालते हैं तो ear pinna nose nose to sternum करते हैं ठीक है वो ही ear pinna होता है तो friends ये था आज का session आज का session आप सब को कैसा लगा please एक बार comment section में जरूर बता है और friends जाना नहीं अभी friends last और first बार सुन लो test अपनी इमानदारी से देना question जितने छोड़ना चाओ उसम option है hundred question है time set करके करना 90 mint अपने लगा लेना 100 questions है अब आप अपना mind ये सेट करोगी 100 questions 90 mint मुझे कितनी speed से कैसे करना सही भी होने चाहिए गलत भी ना हूँ ठीक है friends ये मान लिजे 100 questions और ये 100 mint ठीक है तो एक जगा आप पढ़ने में लिख लो कि मैंने paper इतनी बज़े से इतनी बज़े start करा है और जब आपके 100 questions हो जाते है तो आप जब देखो कि आप मुझे कितना time है मैंने question ना time करें questions पढ़ें चारो options पढ़ें ठीक है कई बार क्या होता है हमें आती हुई चीज भी गलत हो जाती है उसका man कारण होता है जल्दबाजी ठीक है friends जल्दबाजी की वज़े से हमें से चीज गलती होती है तो friends इसलिए जल्दबाजी का कोई काम नहीं है आराम सपना test दें ठीक है किसी भी तरह की कोई queries आए कोई समस्य आए हो किसी भी तरह की कोई प्रेशानी हो तो आप हमें बता सकते हो अगर कोई questions में पहली बात तो ऐसी कोई कुछ होगा नहीं फिर भी अगर फिर भी अगर किसी questions में curious हो या कोई questions में doubt हो तो आप उसका screenshot लेकर आप उसे हम group में share कर सकते हो हम उसका answer with reactional आपको देंगे ठीके friends और आपको answer की आपकी mail पर पहुँच जाएगी ठीके friends don't mind आप आपका answer की जो पूरा setup है आपकी mail ID अच्छे से और सही से डालें ठीके friends तो ये था आजगा session और मिलते हैं कलोरिक भैतरी इन sessions के साथ ठीके friends और अपनी पढ़ाई अच्छे से करते रहें continue अच्छे से best of luck all friends और अच्छे से test दो और rank उंग सब मिलेगी time से पहले exam दोगे तो 10 बजे test start होगा रात को 9 बिज़ तक अगर आप test देते हो तो आपको rank provide की जाएगी ठीके friends तो ok friends मिलते कलोरिक भैतरी इन sessions के साथ ok bye take care love you all friends कर दो फ्रिए मिलेगी